आज के वीडियो में pbr322 को चित्र सहित आसान भाषा में समझाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो pbr322 एक प्लाज्मिड है। क्या है ये? एक प्लाज्मिड है और इस प्लाज्मिड का क्लोनिंग वाहक के रूप में व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। क्लोनिंग संवाहक या क्लोनिंग वाहक के रूप में इस प्लाज्मिड का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है या प्रयोग किया जाता है। यह पहले प्रयोग किए जाने वाले ई कोलाई क्लोनिंग वेक्टर में से एक है। जो पहले ई कोलाई क्लोनिंग वेक्टर प्रयोग किए जाते थे उनमें से एक है। कहने का मतलब ये हुआ कि pbr322 जो है ये ई कोलाई में आमतौर पर इस्तेमाल किया जाने वाला क्लोनिंग वेक्टर है, क्लोनिंग वेक्टर, और क्लोनिंग में इसका जबरदस्त अनुप्रयोग है। आपको बता दें कि यदि आपसे कोई पूछे कि pbr322 का फुल फॉर्म क्या है, तो इसमें P का मतलब है प्लाज्मिड, P का क्या मतलब है? प्लाज्मिड, और BR Bolivar और रोड्रिग्स है। BR क्या है? बोलिवर और रोड्रिग्स। अब आपके मन में प्रश्न होगा कि बोलिवर और रोड्रिग्स क्या है, तो इसे बोलिवर और रोड्रिग्स ने बनाया था। BR क्या है? इसे बनाने वाले वैज्ञानिक का नाम है, यानी इसे बनाने वाले वैज्ञानिक बोलिवर और रोड्रिग्स के नाम से इसका पहला अक्षर लिया गया है B और R। और आपको बता दें जो इसमें 322 है उनके प्रयोग पर आधारित संख्या, जो 322 है उनके प्रयोग पर आधारित संख्या है, यानी P का मतलब हुआ प्लाज्मिड और BR का मतलब हुआ बोलिवर और रोड्रिग्स, और 322 प्रयोग का संख्यात्मक मान हो गया। आपको बता दें कि इसका नाम पोस्ट डॉक्टरल शोधकर्ता फ्रांसिस्को बोलिवर जपाटा, इनका क्या नाम था पूरा, जो बोलिवर मैंने बताया है, तो पोस्ट डॉक्टरल शोधकर्ता थे फ्रांसिस्को बोलिवर जपाटा। और जो रोड्रिग्स हैं इनका पूरा नाम अगर देखा जाए रेमंड एल रोड्रिग्स के नाम पर इसका नाम रखा गया है। कोई पूछे कि pbr322 कब और कहां बनाया गया, तो इसका निर्माण सन 1977 में सैन फ्रांसिस्को में कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय में हर्बर्ट बायर की प्रयोगशाला में किया गया था। यानी इसका निर्माण कहां किया गया, कब किया गया, तो सन 1977 में सैन फ्रांसिस्को में कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय में हर्बर्ट बायर की प्रयोगशाला में किया गया था। मतलब ये हुआ कि 1977 में कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय सैन फ्रांसिस्को में हर्बर्ट बायर की प्रयोगशाला में इसको बनाया गया। यह एक सिंथेटिक प्लाज्मिड है। बनाया गया क्या मतलब है? यह एक सिंथेटिक प्लाज्मिड है और क्लोनिंग वेक्टर के रूप में निर्मित और उपयोग किया जाने वाला पहला कृत्रिम प्लाज्मिड है। पहला कृत्रिम प्लाज्मिड याद रखेंगे। और pbr322 सबसे अधिक अध्ययन किए गए प्लाज्मिड में से एक है। चलिए आपको बताते हैं कि pbr322 plasmid की मुख्य विशेषताएं कौन-कौन सी होती हैं। तो पहली विशेषता है PBR 322 की लंबाई लगभग 4361 बेस पेयर है। इसकी लंबाई कितनी है? लगभग में 4361 बेस पेयर है। और अगर दूसरी विशेषता की बात की जाए तो इनका आकार 1.5 केबी से लेकर 1500 केबी तक हो सकता है। इसमें तीन जीनों से लेकर कई हजार जीन हो सकते हैं। फिर अगला, यह पूरी तरह से अनुक्रमित है, जिसका अर्थ यह हुआ कि PBR 322 का पूरा अनुक्रम ज्ञात और अध्ययन किया गया है। फिर चौथी विशेषता है, इसमें दो प्रतिजैविक जीनें पाई जाती हैं। दो प्रतिजैविक जीनें मतलब इसमें दो एंटीबायोटिक प्रतिरोध जीन हैं। कौन कौन सी? एम्पीसिलीन और टेट्रासाइक्लिन। एम्पीसिलीन यानी एएमपीआर, टेट्रासाइक्लिन यानी टीईटीआर। कहने का मतलब यह हुआ कि PBR 322 plasmid में दो चिन्हित स्थल टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधी यानी टीईटीआर तथा एम्पीसिलीन प्रतिरोधी यानी एएमपीआर होते हैं। यानी यह एक जीन एम्पीसिलीन तथा दूसरी टेट्रासाइक्लिन के प्रति प्रतिरोधित है। फिर अगली विशेषता है, इसमें अनेक विशिष्ट सिमकारी एंजाइम के अभिज्ञान स्थल पाए जाते हैं। मतलब इस प्लाज्मिड में प्रतिबंध एंजाइम के लिए अद्वितीय प्रतिबंधन स्थल हैं। प्रतिबंधन स्थल अगर कहा जाए तो बी ए एम एच, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, B A M H first, Hind third, S A L first, इसी तरह से P S T first, E coli, इसी तरह से और भी बहुत सारे हैं। तो आशा है आपको पीबीआर के बारे में पूरी जानकारी अच्छे से प्राप्त हो गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।